ये देखिए फ्रेंड्स, ये है टेस्टी डिलीशियस बिल्कुल हलवाई स्टाइल में मटर पनीर की सब्ज़ी। इसकी ग्रेवी का टेक्सचर और कलर बहुत ही अच्छा आया है। इसे एक बार ट्राई करना तो बनता ही है।
Hey guys welcome back to my channel कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं हूँ अपनी मॉमी लैंड में, यानी कि अपनी मम्मी के घर, और आज की रेसिपी लेकर आए हैं मेरे पापा। मैं आप सबको अपने पापा से मिलवाना चाहती हूँ। ये बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनाते हैं, हमारे घर में सब इनकी सब्ज़ी के फ़ैन हैं। तो आज मैं इन्हीं के साथ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। किसकी सब्ज़ी?
मटर पनीर।
मटर पनीर की सब्ज़ी बनाएँगे। और आज ये सारे टिप्स एंड ट्रिक्स रिवील करने वाले हैं, क्योंकि मैं तो बहुत बार ट्राई कर चुकी हूँ, मेरे से इस तरह का मटर पनीर नहीं बनता है। तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ भी ये शेयर करूँ। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी मेरे पापा के साथ।
सबसे पहले पनीर क्यूब्स को फ्राई करके नमक के पानी में डिप कर लिया है, इससे ये सॉफ्ट रहेंगे। One and half teaspoon ginger garlic paste लिया है, ये मार्केट का पेस्ट है, आप चाहें तो घर पे भी बना सकते हैं। तीन अनियन है और आठ बड़े टमाटर लिए हैं। हाफ़ के जी मटर को पील करके वॉश कर लिया है, ये ताज़े मटर हैं। खड़े मसालों में लौंग, जावित्री, तेज़पत्ता, छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची ली है। एक पैन में दो टेबलस्पून ऑयल लिया है, इसमें सारे खड़े मसाले डाल देंगे और ये अच्छे से ब्राउन हो जाए। उसके बाद इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट और अनियन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इस मसाले को अच्छे से भूनेंगे। इस मसाले में ना हमने एक टीस्पून ज़ीरा भी ऐड किया था। जब तक हमारा प्याज भुन रहा है तब तक हम कुछ ड्राई मसालों का मिक्सचर बना लेते हैं। इसमें चार टीस्पून बेसन ऐड किया है। जी हाँ, इस ग्रेवी में बेसन भी डलेगा, तभी ये ग्रेवी इतनी स्मूथ और थिक बनती है। ये किचन किंग मसाला है, ये तीन टीस्पून लिया है और चार टीस्पून धनिया पाउडर लिया है। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर है। आप चाहें तो इसी वक्त यहाँ पर रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि मेरे बच्चे नहीं खाते हैं इसलिए मैंने बाद में ऐड किया। तब तक ये देखिए हमारा प्याज थोड़ा थोड़ा भुन गया है, ये नीचे चिपक रहा है, इसलिए इसे लगातार हिलाते हुए मैं थोड़ा और भून लूँगी। ये देखिए, ये बिल्कुल इसी तरह से हमें इतना प्याज को ब्राउन करना है, तभी इसमें टमाटर ऐड करने हैं। यही ट्रिक है फ्रेंड्स, हलवाई लोग प्याज को अच्छे से ब्राउन करते हैं, उसके बाद ही उसमें टमाटर डालते हैं। अगर प्याज आप अच्छे से नहीं भूनेंगे तो ग्रेवी का फ्लेवर उतना अच्छा नहीं आएगा। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसमें अब ड्राई मसालों का मिक्सचर ऐड करके इसे 10 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे ताकि जो बेसन हमने इसमें डाला है वो अच्छे से भुन जाए। बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स, नहीं तो उसका फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। ये देखिए, ये अच्छे से 10 मिनट तक हम इसे भून लेंगे। 10 मिनट के बाद इस मसाले की साइड्स में थोड़ा सा ऑयल आ गया है। इसी वक्त हमने एक टेबलस्पून वाइट बटर ऐड किया है इसमें। ये सब्ज़ी फ्रेंड्स हलवाई स्टाइल में थोड़े एक्स्ट्रा बटर और घी के साथ ही बनने वाली है। ऑफ कोर्स ये वंस इन अ वाइल बनने वाली सब्ज़ी है, जिसे आप अपने घर में किसी स्पेशल पार्टी या ओकेजन में बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। अगर आप एक बार इसे ही बना लेंगे तो I am sure आप ये बार-बार बनाना चाहेंगे। ये देखिए साइड्स में ये थोड़ा घी अब आ रहा है मसाले में, तो इसी वक्त हम लो फ्लेम करके एक कटोरी दही ऐड की है मैंने इसमें और इसे अच्छे से चलाते रहेंगे, नहीं तो दही इस वक्त फट भी सकती है। इसे और 10 मिनट तक पकाकर हम इसे में पानी ऐड करेंगे और इस मसाले को थोड़ा और पकाएँगे। ये तीन कप पानी ऐड किया है। अब इसे मिक्स करके इसे अच्छे से कवर करके 15 मिनट तक पकाएँगे और उसके बाद हम इसमें मटर और पनीर को ऐड करेंगे। इस मसाले को अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, तभी इस मसाले का फ्लेवर अच्छा आएगा। ये स्लो प्रोसेस है लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए 15 मिनट हो गए हैं और ये मसाला काफ़ी भुन चुका है, इसका पानी भी काफ़ी ड्राई हो चुका है। अब मैं इसमें मटर और पनीर ऐड कर दूँगी। आप चाहें तो इसी वक्त यहाँ पर पानी ऐड करके इस सब्जी को पका सकते हैं, पर हम इसे कुकर में पकाएँगे क्योंकि हमारे मटर जो हैं थोड़े हार्ड हैं, सॉफ्ट मटर नहीं है। ये कुकर में ही सीटी लगवाने से पकेंगे, इसलिए हम इसे कुकर में सीटी लगवाएँगे। आप चाहें तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। यहाँ पर आप अपनी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी चेक करें। दो टीस्पून कसूरी मेथी को हल्का सा क्रश करके सब्जी में इस वक्त ऐड करेंगे। इससे सब्जी की खुशबू और फ्लेवर बहुत ही अच्छे हो जाते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच सीटी आने तक इस सब्जी को हम पका लेंगे। पाँच सीटी के बाद आप प्रेशर ना निकालें, प्रेशर अपने आप रिलीज हो जाए उसके बाद ही कुकर खोलेंगे।
पाँच मिनट के बाद कुकर खोलकर चेक करेंगे। आ, ये देखिए हमारी सब्ज़ी का कलर बहुत ही सुंदर आया है। ये सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है और मटर भी पक चुके हैं इसके। इसका पनीर बिल्कुल सॉफ्ट है, लेकिन अभी इसमें हलवाई की वही सीक्रेट टिप जो कि मैंने पहले भी अपनी रेसिपी में शेयर की थी, वही मेरे पापा ने भी मेरे साथ शेयर की है। दो टेबलस्पून देसी घी लिया है फ्रेंड्स और एक टीस्पून कश्मीरी मिर्च और देगी मिर्च। इसका तड़का हम इस सब्ज़ी के ऊपर लगाएँगे और इससे इस सब्ज़ी का फ्लेवर और कलर बिल्कुल नेक्स्ट लेवल हो जाते हैं। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। आप एक बार इसे बनाएँगे तो आप रेस्टोरेंट की सब्ज़ी भूल जाएँगे और इसे बार-बार बनाना चाहेंगे। इसे दो मिनट तक ढककर और पकाएँगे और उसके बाद इस सब्ज़ी का पूरा घी ऊपर आ जाएगा। इसका मतलब ये सब्ज़ी अच्छे से पक गई है, इसका मसाला अच्छे से पका है और इसके अंदर जो हमने ड्राई मसाले डाले हैं उसके सारे फ्लेवर्स अच्छे से इसके साथ मिक्स हो गए हैं। इसे हरे धनिए से गार्निश करेंगे। आप इस सब्ज़ी को रोटी, राइस, नान, लच्छा पराठा किसी की भी चीज़ के साथ सर्व करें। ये बिल्कुल रॉकिंग सब्ज़ी है, ये बहुत ही टेस्टी बनती है और इस वक्त हमारे घर में इस सब्ज़ी की खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लग रही है फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आप मेरे आने वाली रेसिपीज़ को मिस ना कर पाएँ। इसे मैं थोड़ी सी क्रीम से गार्निश कर रही हूँ।
तो गाइज़ ये थी हमारी फेवरेट मटर पनीर की सब्ज़ी। आई होप आप सबको अच्छी लगी होगी। अगर मेरे पापा की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल बटन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आप मेरे आने वाली रेसिपीज़ को मिस ना कर पाएँ। तो मैं चलती हूँ अब इस मटर पनीर को एंजॉय करने और आपसे मिलती हूँ अपनी अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।